पकिलपार में स्टूडेंट क्रिकेट कलब के तत्वाधान में साथ दीवसिय सहीद क्यप्टन आसू तोस स्मिर्थी कप टूरामेंट का भव्य आयोजन किया गया। की टीम ने 15 ओभर में मात्र 153 रन पर ही अल आउट हो गई। इस परकार मधेपुरा की टीम को भीजेता घोसित किया गया। क्रिकेट के बारे में कहा जाता है कि यहाँ अनुसासन का पाट साला है। इसलिए उन्होंने आगरह किया कि सभी खेलारियों को खेल को खेल की भावना से देखनी चाहिए और खेलनी चाहिए क्योंकि हार के बाद ही जीत होती है। उन्होंने जीतने वाले और हारने वाले दोनों ही टीम के खिलारियों को सुभकामना एवं बधाई दी है। की जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अधी का जो वक्त है वो पर्षाई के साँथ खेलकूत का भी वक्त है तो ये मेरे लिए बहुत ही कुसी की बात है कि मेरी पंशायत में जो भी मेरे पंशायत के युवा वर्ग है वो खेलों को लेकर बहुत जागरूत है अगर खेलों को लेकर के जागरूक है इसका मतलब अपने हिल्थ को लेकर भी जागरूक है और कहीं ना कहीं जो की बोला जाता था कि भारत गाउं का देश है और मुझे इस बात की खुसी है कि हमारा गाउं भी लगातार विकास कर रहा चाहे वो खेलकूद का छेतर हो, या परहाई लिखाई का छेतर हो, चाहे देश में अपनी उप्षाया का छेतर हो, हर खेतर में हमारा देश आगे आ रहा है, जहान ना इस तरह के खेलों के आयोजन किया जाता है और खेल मुझे बहुत पसंद है इसलिए में इस तरह के खेलों के आईजन में आना भी पसंद करती हो आतर जो है चित्र में जाकर के उद्भातिन करें और जो है खिलारियों को समानित करने का काम करें। क्या करना चाते हैं आज पकिलपार में आपारें। क्या मैडम डॉक्टर लश्मी जी हमारे समीटी सदस्दी हैं। यह लोग हम लोग पूरे जीले में जा जाकर पूरे युवाओं का होसला को बुलंद करने का और खेलारियों को अपनी बुलंदी सेवाज उछाने का और महिपूरा जीले के नाम रोशन करने का का हम लोग उनको सब्सक्राइब करने का काम करते हैं। जी अपके लोग हम डॉक्टर वी के आरे हैं। मैं घहलार जीला पारशत परते हैं।